आज इस वीडियो में हम बात करेंगे heat stroke या लू के बारे में। तो heat stroke या लू एक इमरजेंसी मेडिकल कंडीशन है। यह तब होती है जब लंबे समय तक हाई टेम्परेचर या हॉट और ह्यूमिड कंडीशन में फिजिकल एक्सर्शन या शारीरिक परिश्रम के कारण बॉडी का कोर टेम्परेचर नॉर्मल टेम्परेचर से ऊपर बढ़ जाता है। सिंपल वर्ड्स में कहा जाए तो अधिक गर्म जगह पर लंबे समय तक रहना लू लगने या heat stroke का कारण बन सकता है। जब आपका शरीर अपने तापमान को कंट्रोल नहीं कर पाता, heat stroke होने पर शरीर का टेम्परेचर तेज़ी से बढ़ता है और कम नहीं हो पाता है। जब किसी को लू लगती है तो शरीर का स्वेटिंग मैकेनिज्म यानी पसीना तंत्र फेल हो जाता है और इंसान को बिल्कुल पसीना नहीं आता। heat stroke की चपेट में आने पर 10 से 15 मिनट के अंदर शरीर का तापमान 104 डिग्री फ़ारेनहाइट या इससे अधिक हो सकता है। समय रहते इसका इलाज नहीं किया गया तो इंसान की मौत या ऑर्गन फेल भी हो सकता है। ओके, तो नॉर्मली बॉडी का जो टेम्परेचर रहता है वो 37 डिग्री सेंटीग्रेड रहता है। ह्यूमन बॉडी में थर्मो रेगुलेटरी सिस्टम है जो इस टेम्परेचर को मेंटेन करके रखते हैं। चाहे मौसम ठंड का हो या गर्मी का, शरीर का टेम्परेचर फिक्स ही रहता है। ठीक है, लू में होता क्या है कि हमारे बॉडी का टेम्परेचर बढ़ जाता है। जो नॉर्मली 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है वो बढ़कर 40 डिग्री सेंटीग्रेड हो गया या उससे ज़्यादा, मतलब बॉडी टेम्परेचर का एबनॉर्मली बढ़ जाना, जिसे मेडिकल टर्म में heat stroke बोला जाता है। ओके, heat stroke मतलब जो बॉडी का टेम्परेचर है वो काफ़ी बढ़ गया है। अब इससे होता ये है कि शरीर में पानी की कमी हो जाती है। तो हीट रिलेटेड इलनेस में तीन स्टेजेस होती है। एक होती है हीट क्रैम्प्स, दूसरी है हीट एग्जॉशन, तीसरी है heat stroke. तो पहली जो स्टेज है हीट क्रैम्प्स, इसमें मांसपेशियों या मसल्स में खिंचाव या क्रैम्प्स होते हैं। दूसरी जो स्टेज है वो है हीट एग्जॉशन, यह मिडल स्टेज होता है। इसमें शरीर में पानी की थोड़ी कमी होती है। इस केस में पेशेंट को पसीना ज़्यादा आता है, थकान महसूस होता है, साथ ही सिर दर्द होता है पानी की कमी की वजह से। ओके, तो ये लू की मिडिल स्टेज है। और नेक्स्ट जो स्टेज है वो है heat stroke. इसमें शरीर का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, 103 डिग्री फ़ारेनहाइट से ऊपर चला जाता है। उस केसेस में क्या होता है कि शरीर में पानी की इतनी कमी हो जाती है कि जो पेशेंट है उसकी स्किन जलने व सूखने लगती है। मतलब बॉडी में पानी की कमी की वजह से स्किन में पसीना आना बंद हो जाता है। ओके, अब heat stroke के symptoms की बात करें तो किसी को सीवियर लू लगा है या नहीं, इसके यही symptoms हैं कि जो स्किन है वो जलने लगती है, सूख जाती है, वह लाल पड़ जाती है क्योंकि बॉडी में पसीना आना बंद हो गया है। तो जो मुंह है वह भी सूखने लगता है, आंखें धंसने लगती है और पेशाब का आउटपुट कम हो जाता है, वह पेशाब का कलर भी चेंज हो जाता है, वो गाढ़े कलर का हो जाता है। ठीक है, अगर किसी को लग रहा है कि उनके बॉडी का टेम्परेचर बढ़ गया है, शरीर में बुखार सा फील हो रहा है, काफ़ी गर्मी लग रही है और साथ ही दूसरे लक्षण भी महसूस हो रहे हैं जैसे थकान लगना, उल्टी होना या उल्टी जैसा महसूस होना, सिर दर्द होना, चक्कर आना, हाथ पाँव का कांपना, बहुत ज़्यादा वीकनेस महसूस होना, ये सारे सीवियर लू के लक्षण हैं। ओके, इनमें मेन जो symptoms देखने को मिलते हैं वो है शरीर जलने लगता है और स्किन सूख जाती है और कुछ व्यक्तियों में मेंटल प्रॉब्लम देखने को भी मिलते हैं जैसे मेंटल कन्फ्यूज़न होना। ऐसे में व्यक्ति चीज़ों को समझ नहीं पाता, कुछ बड़बड़ाने लगते हैं या बेहोश हो सकते हैं या झटके आ सकते हैं। अब आगे इसके ट्रीटमेंट्स की बात की जाए तो अगर किसी को दिमाग से रिलेटेड प्रॉब्लम होने लगे, मतलब बेसुध होने लगे, कुछ बड़बड़ाने लगे हैं, कुछ झटके आने लगते हैं, उस कंडीशन में ये समझा जाएगा कि उस व्यक्ति को सीवियर लू लग गया है, उसे तुरंत हॉस्पिटल ले जाना चाहिए क्योंकि उस व्यक्ति में बहुत ज़्यादा पानी की कमी हो गई है। तो उसे पानी की कमी हो गई है ये सोचकर उस कंडीशन में उसे पानी नहीं पिलाना है। इनफैक्ट हॉस्पिटल में सलाइन ड्रिप या आईवी फ्लूइड्स चढ़ाना पड़ेगा, तभी व्यक्ति सर्वाइव कर पाएगा, नहीं तो यह एक मेडिकल इमरजेंसी है जिसमें व्यक्ति की जान भी जा सकती है। ठीक है, लेकिन ऐसे लोग जो होश में हैं और पानी पी सकते हैं तो डिहाइड्रेशन को सही करने के लिए इलाज ये है कि उन्हें प्लेन वाटर व नींबू पानी पिलाएं, छाछ लस्सी दे सकते हैं, गन्ने का जूस या ऑरेंज या अदर फ्रूट्स के जूस दे सकते हैं और कोकोनट वाटर दे सकते हैं। मतलब बॉडी में जो पानी की कमी है उसे रिस्टोर करना है। ओके, कई बार ऐसा होता है कि ज़्यादा पानी पिलाने से या ज़्यादा लिक्विड आइटम देने से उल्टी आने लगती है, तो इस स्पीड से पानी या लिक्विड पिलाएं कि उनको उल्टी ना आए। ओके, तो इलाज इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर आप इलाज सही समय पे नहीं कराएंगे तो हमारे शरीर के जो ऑर्गन्स हैं वो फेल होने का डर रहता है। तो ध्यान रहे कि पानी या जूस तब तक पिलाते रहें जब तक बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल ना हो जाए। मतलब जो 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक हो गया है बॉडी का टेम्परेचर, वो जब तक नॉर्मल ना हो जाए। ओके, तो जिन व्यक्ति को लू लगी है उसे ठंडी जगह पर ले जाना है, लूज़ कपड़े पहनना है, कूलर एसी में रहना है उस वक्त और प्रॉपर रेस्ट करना है। और घर में अगर आइस पैक अवेलेबल हो तो यूज़ कर सकते हो, अपने गर्दन पर, पेट पर, पीठ पर, जांघों पर लगाएं। और अगर आइस पैक अवेलेबल ना हो तो टॉवेल लेकर ठंडे पानी में टॉवेल को डालकर निचोड़ कर पूरे बॉडी में उसको हल्का रब करें, उससे भी टेम्परेचर कम हो जाएगा। बर्फ़ हो तो उसे फेस व फोरहेड पे लगा सकते हैं, उससे भी टेम्परेचर कम हो सकता है। ओके, तो जो बॉडी का बढ़ा हुआ टेम्परेचर है उसे हमें कम करना है। तो उससे ये होगा कि जो मुंह सूख रहा था या जो स्किन ड्राई हो गई थी, जलन हो रही थी, वो अपने आप ठीक हो जाएगी। ओके, और यूरिन सही मात्रा में आने लगेगी, उसका कलर भी ठीक हो जाएगा। यही दो मेन ट्रीटमेंट होते हैं, मीन्स बॉडी में पानी की कमी को ठीक करना है और बॉडी का जो टेम्परेचर बढ़ गया है उसे नीचे लाना है। ओके, और जिसे सीवियर लू लगी हुई है वो हॉस्पिटल में आईवी ड्रिप लगवा सकते हैं, जैसे एन एस आर एल लगवा सकते हैं, उससे उनको तीन चार घंटे में आराम मिल जाएगा। एक ध्यान देने वाली बात है, इसमें बुखार की दवाई नहीं लेनी है। काफ़ी लोगों को फीवर भी लगता है लू में, तो बुखार की कोई भी टैबलेट नहीं लेनी है, ओके। इससे उनको लू के केस में कोई फ़ायदा नहीं होगा, इनफैक्ट नुकसान हो सकते हैं। इसमें और किसी भी तरह के मेडिसिन्स का कोई रोल नहीं होता है, बॉडी में पानी की कमी को ही सही करना होता है, ठीक है।